हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टु माई चैनल आज हम आपको वेलवेट का स्टोल रेडी करना सिखाएंगे कम खर्च में हम वेलवेट का यहां बड़ा सुंदर ही स्टोल रेडी करेंगे यह मैंने इसके लिए लैसेज ली है और इसके लटकन भी ली है यह फ्लावर वाली रै 39 रखी है और लैंथ आप अपने अकोले मिले सकते हैं मैंने यहां सवादो मिटर लिया है लैंथ इसकी इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे उपर की साइड फैबरिक को हलका सा फोल्ड करते हुए और लैस को किनारे से स्टीच करेंगे यहां कोर्णर पे आने के बाद यह से घुमाते हुए कोर्णर बना लेंगे इसको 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 बना सकते हैं अब हम यहां इसको फोल्ड करते हुए लैस को टैज कर दूंगी अब हम यहां यहां मैं दूसरा स्टिच लगाने जा रही है यहां मैं दूसरा स्टिच लगाने जा रही है इससे लैस अच्छे से बैट जाएगी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब जुरूर करें यहां मैंने इसको लैस को रड़ी कर लिया है अब हम इसको इस पर जो हमने प्लावर लैस ली थी इसको कट करके ऐसे हम इसको काट लेंगे और इसको अटेच कर देंगे बीच बीच में इसके फ्लावरों को अटेच करेंगे देखे मैंने गलू की हेल्प से इसको अटेच किया है आप इसको एक बार गलू से लगा के और इसको फिर श्टिच कर सकते हैं फिर अच्छा से फिक्स हो जाते हैं निकलते नहीं है मैंने यहाँ गलू से पेस्ट करके और फिर इसको मेशीन से अटेच किया है यहां मेरे स्टोल में यह पेस हो चुके हैं और मैंने इसमें लटकन भी लगा ली हैं यह इस तरह से आप भी अपना स्टोल रेडी कर सकते हैं